नवस्कार दोस्तों आप देख रहे हैं NDC News मैं हूँ आपके साथ अर्शना कौशल जो आपके लिए लेकर आती है हर बार कुछ खास और special story तो दोस्तों आज की हमारी special story में आपके लिए कुछ special अब special है वो तो हम ऐसे नहीं बताएंगे उसके लिए आपको देखनी पड़ेगी हमारी ये story कहा जाता है मानो तो सब कुछ है नहीं मानो तो कुछ भी नहीं यही कतन सभी चीजों पे निर्भर करता है जैसे शुब अशुब शगुन अप्चकुन भला बूरा सब हमारे विचारों पे निर्भर करता है और हमारी मान्यता पर निर्भर करता है कहते हैं विश्वास है तो भगवान है और ना माने तो क्या कहा जा सकता है आज हम बात करें एक ऐसे ही विश्य पर जिससे आप भी मान्यता रखते होंगे आपने भी बच्पन से सुना होगा कि बिल्ली का रास्ता काटना अब शकुन होता है बनता हुआ काम बिगर जाता है और विपदा भी आ सकती है लेकिन यहां जो बात हम आपको बताने जा रहे हैं वो है तो बिल्ली के रास्ता काटने से ही जुड़ी हुई पर यहां मामला अपशकुन का नहीं है बलकि बिल्ली की रास्ता काटने पर आपको क्या फायदा हो सकता है ये हम आपको बताएंगे आए जानते हैं कैसी बिल्ली का रास्ता काटना आपके लिए अच्छा साबित होता है अगर बिल्ली बाई तरफ से दाई तरफ का रास्ता काटती है तो वो अशुब होता है क्योंकि वो दाई और से बाई और जाती है जिससे वो अपनी नकरात मकता को पीछे छोड़ देती है कोई व्यक्ति कहीं जा रहा हो और उसी समय बिल्ली बाइए और से रास्ता काटे और वो व्यक्ति उसे जाते हुए देख ले तो उसके लिए कुछ बूरी ख़बर आने वाली होती है बिल्ली बाईं और से दाईं जा रही है और बीच में रुक कर पीछे की और देख लेती है तो ये कुछ बूरा होने का संकेत होता है जब बिल्ली रोते हुए बाईं से रास्ता काट रही हो तो घर पे किसी परिजन की मृत्यू होने की ख़बर दोस्तों मैं जानती हूँ कि आपको हमारी स्टोरी बेहत पसंद आई और नीचे कमेंट करें लाइक करें शेयर करें और इस तरह की बहुत सारी स्टोरी हम से जानने के लिए हमारे चैनल को कीचिए सब्सक्राइब